आज हम जानेंगे कुछ ऐसे amazing action movies के बारे में जो की all time hit रही है और इन action movies के concept तो अलग है ही साथ ही साथ इनके action styles भी totally different है तो चलिए जानते हैं कुछ ऐसे ही interesting action movies के बारे में जिनें आप at least एक बार तो जरूर देखना चाहेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा ये top 10 countdown तो चलिए शुरू करते हैं नमबर 15 बेवी ड्राइवर मुवी को रिलीज की गे थी 2017 में और मुवी बेस्ट है drama crime and action activity के ओपर मुवी की story शुरू होती है एलसन एलगर से जो की baby के character में नज़र आएंगे इस मुवी में और उनका काम होता है अच्छी driving करना या फिर कह सकते हैं कि बड़े बड़े criminals को किसी भी तरह से सुरक्षित पहुचाना उनका ये काम रहता है इसी को पर बेस करके ये complete movie बनी है कि क्या last तक वो criminals की मदद करते रहेंगे या फिर last में कोई बड़ा सिध्धान तो वो खुद भी लेंगे इसी को पर बेस करके ये complete movie बनी है नमबर 14, Face Off मुवी को release की गे थी 1997 में और मुवी पेस्ट है thriller and action activity के ओपर मुवी की story शुरू होती है Nicholas Cage and John as a villain के character में इस movie में आपको नज़र आएंगे और दूसरी और Nicholas Cage as a police officer के character में नज़र आएंगे लेकिन इन दोनों के चेहरे को बीच में बदल जाता है और दोनों की character को भी change कर दिया जाता है मुवी की story बहुत जादा interesting तब हो जाती है जब दोनों character एक दूसरे से change हो जाते हैं और एक दूसरे की अलग life और जीना शुरू कर देते हैं इसी को बेस करके ये complete मुवी बनी है क्या last तक Nicholas Cage अपने आपको फिर से police officer के रूप में देख पाएंगे मुवी को release की गए थी 2011 में और मुवी बेस्ट है crime thriller and action activity के ओपर मुवी की story शुरू होती है कुछ officers से जो की एक building में raid डालने जाते हैं जहांपे बहुत सारे gangster रहते हैं raid डालते वक्त उनसे कुछ गलतिया हो जाती है और इसी बीच गैंस्टर को पता चल जाता है कि raid डाला गया है इस building पर उसी वक्त शुरू हो जाता है वहाँ पर मौत का सिलसरय या फिर कह सकते हैं दोनों के बीच घमासान युद्ध सुरू हो जाता है मुवी के action बहुत जादा original लगेंगे आपको और इसके martial art acts भी आपको बहुत जादा रोमाचित लगेंगे मुवी बहुत जादा hit हुई थी और इसे worldwide में रिलीस की गई थी इवन इसे हिंदी में भी रिलीस की गई थी नमबर 12 John Wick मुवी को रिलीस की गई थी 2014 में और मुवी based है crime, mystery and action activity को उपर मुवी की story शुरू होती है John Wick जिनकी पत्नी अचानक से मारी जाती है और उनके पास उनकी last हाद उनका एक दिया हुआ कुत्ता रहता है लेकिन कुछ Russian gangster उस कुत्ते को मार देते हैं जौन विक की सबसे प्यारी कार को वो चुरा लेते हैं मुवी की story वहीं से शुरू होती है कि John Wick सिरिप अपने एक कुत्ते के लिए complete Russian gangster को खतम करने के लिए उतावले हो जाते हैं मुवी की concept story एकदम different है और इस मुवी में John Wick के action style आपको पागल कर देंगे मुवी बहुत ज़्यादा hit हुई थी और इसे हिंदी में भी release की गए थी मुवी को release की गए थी 2016 में और मुवी based है science fiction and action activity के उबर मुवी की story शुरू होती है जेन के पिता से जिनने forcefully death star को complete करने के लिए कहा जाता है लेकिन वो complete नहीं का परता है दूसरी तरब जब जेन बड़ी हो जाती है तो उसी death star के print को चुराना चाती है मुवी में देखने लाए कि है वी वर्स क्या जेनी अपने मकसद में कामियाब रहती है या फिर नहीं रहती है मुवी full of action food है और मुवी को हिंदी में भी release की गई है क्योंकि ये मुवी आपको interval तक confuse करेगी क्योंकि आप समझ नहीं पाएंगे असल मुवी में हो क्या रहा है बार बार एक ही चीज repeat होती रहेगी repeat होती रहेगी मुवी की story शुरू होती है major William case से जो की एक soldier है और वो alien से लड़ते हैं लेकिन मुवी आपको बहुत ज़्यादा confusing तब लग जाती है जब वही चीज़े बार बार उनके साथ repeat होते रहती है वो मरते हैं बाद में उनके साथ फिर से वही चीज़े repeat होनी शुरू हो जाती है या फिर कह सकते हैं कि वो एक time loop में catch हो जाते है मुवी इसी के आरण बहुत ज़्यादा interesting है और मुवी की action तो बहुत ज़्यादा interesting है और इस मुवी को भी हिंदी में release की गई है मुवी को release की गए थी 2014 में और मुवी based है crime thriller and action activity के ओपर मुवी की story शुरू होती है district 13 जहाँ पे बहुत सारे criminal activity होती है और उन्हें government खतम कर देना चाते है लेकिन इसी बीच उस district 13 में बहुत सारे innocent लोग भी रहते है और उन innocent लोगों को कुछ police officer और कुछ secret missions वाले लोग उन्हें बचाना चाते है मुवी में देखने लाया क्या है viewers क्या district 13 को वो बचा पाते है या फिर नहीं बचा पाते है इसी को पर base करके यह complete मुवी बनी है मुवी की action बहुत ज़्यादे interesting है और इसकी background music action को बहुत ज़्यादा रोमांचित कर देती है नमबर 8, On Park मुवी को release की गए थी 2003 में और मुवी based है thriller action and mystery activity के उपर मुवी की story के अगर हम बात करो तो मुवी की story बहुत ज़्यादा low budget है लेकिन इस मुवी की martial art सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी मुवी low budget होने के बावजूद भी ये मुवी worldwide बहुत ज़्यादा hit हुई थी मुवी की story शूर्व होती है एक ancient बुद्धा statue से जिने चोरी करके कुछ gangster शहर ले आते हैं और उसी के पीछे Tony जहा आते हैं मुवी में देखने लायक है विवर्स के Tony जहा उस पुराने बुद्धा statue को गंस्टर से छोड़ा पाते हैं या फिर नहीं छोड़ा पाते हैं मुवी full of action proof है और इसके martial art action देखने लायक है और इस मुवी को भी आफ हिंदी में देख सकते हैं मुवी को रिलीज की गे थी 1995 में और मुवी बेस्ट है Crime and Thriller Activity के ओपर मुवी की इस्टोरी शुरू होती है केनू से जो कि एक Hong Kong में पूलिस अफिसर रहते हैं वो New York में अपने अंकल के पास घूमने जाते हैं वहीं पर उन्हें पता चलता है कि वो एक सिंडिकेट या फिर कह सकते हैं क्रिमिनल सिंडिकेट में आप पहुँचे हैं मुवी में देखने लायक बहुत कुछ है और इसमें जैकी जैन के ओरिजिनल स्टंट आपको पागल कर देंगे इस मुवी में आप ऐसे बहुत सारे नामुम्किन स्टंट देख पाएंगे जिसे सिरिफ जैकी जैन ही कर सकते हैं और इन सभी स्टंट को जैकी जैन ने बखुवी निभाया है मुवी को आप जरूर देखें और मुवी को हिंदी में भी रिलीस की गई है नंबर 6, कर्सिनो रौयाल मुवी को रिलिस की गई थी 2006 में और मुवी बेस्ट है thriller and action activity के उपर मुवी की story के अगर हम बात करें तो मुवी की story शूरू हती है मुवी बेस्ट है जैम्सबंड के सिरिज के ऊपर और कसीनो रोयल के अगर हम बात करें तो कसीनो रोयल one of the best movie है जेम पॉंड के सिरीज में मुवी के action बहुत ज़्यादा interesting है और मुवी की theme story भी बहुत ज़्यादा interesting है इसके dialogues सबसे ज़्यादा interesting तब लगेंगे जब कसीनो में कोई game खेला जाएगा मुवी में full of action में आप डैनियल को देख पाएंगे और डैनियल ने इस मुवी में अच्छा खासा action proof role play किया है मुवी की stunning action आपको पागल कर देंगे और मुवी की storyline भी बहुत ज़्यादा interesting है और इस मुवी को भी चाहिए तो आप हिंदी में देख सकते हैं मुवी को release की गए थी 2008 में और मुवी बेस्ट है sports, drama and action activity के ओपर मुवी की अगर हम बात करें तो मुवी actually एक true incident पर घटी है या फिर कह सकते हैं कि ये एक biopic है मुवी actually based है या आप man के ओपर या फिर कह सकते हैं master या आप man के life के ओपर बेस करके ये complete मुवी बनी है कि वो किस तरह struggle करके अपने martial art को जिन्दा रखते हैं या फिर martial art को popular करते हैं मुवी में जितने भी action दिखाये गए हैं सारे का सारे original हैं और इसमें किसी भी तरह की vfx use नहीं की गई है मुवी को release की गए थी 2004 में और मुवी based है drama fantasy and action activity के ओपर मुवी की story के अगर हम बात करें तो मुवी की story बहुत ज्यादा interesting तो है नहीं लेकिन इसके action बहुत ज्यादा interesting है मुवी आपको थोड़ी बहुत boring लग सकती है और इसकी storyline थोड़ी बहुत कमजोर लग सकती है लेकिन यकीन मानिये दोस्तों ये low budget मुवी सारी दुनिया में अच्छी खासी चली है और इसे सभी ने बहुत ज्यादा पसंद भी किया है मुवी में हलके फुल की comedy के साथ stunning action या फिर कह सकते हैं अलग तरह की concept वाली action इस मुवी में नजर आई थी और इसमें director ने martial art को या फिर कह सकते हैं kung fu को एक अलग तरीके से दिखाया है मुवी को आप जरूर देखें और मुवी को आप जरूर enjoy करें और इस मुवी को चाहिए तो आप हिंदी में भी देख सकते हैं मुवी को रिलिस की के थी 1982 में और मुवी बेस्ट है drama mystery and action activity के उपर मुवी की story के अगर हम बात करें तो मुवी की story शुरू होती है John Rambo से जो की US soldier रहते हैं और जिनकी बहुत सारी बुरी यादे रहती है Vietnam War की या फिर कह सकते हैं उनके दिमाग में वो सारे tortures हमेशा घूमते रहते हैं इसी बीच वो एक छोटे से शहर पहुंचते हैं और वहाँ पर जाके उन्हें कुछ troubles face करने पड़ते हैं मुवी की action बहुत ज़्यादा interesting है और यह मुवी बहुत ज़्यादा hit भी हुए थी और इसे इंडिया में भी release की गए थी in 1982 में मुवी को आप जरूर देखें मुवी को release की गए थी 2016 में और मुवी based है science fiction and action activity के उपर मुवी की story के अगर हम बात करें तो मुवी की story based है USA में घटी एक दिन के बारे में या फिर कह सकते हैं कि USA में अचानक से एक announcement की जाती है कि एक दिन आपका दिया जाता है कि आप किसी भी लोग से या फिर अपने किसी भी दुस्मन से डारेक्टली रिवेंज ले सकते हैं या फिर डारेक्टली उसे मार सकते हैं लेकिन government कोई भी कारवाही नहीं करेगी इसी को बेस करकर ये complete मुवी बनी है मुवी बहुत जादा action proof है प्लस ये sinister activity से भरी परी है और इसके action आपको बहुत जादा घिनावने भी लग सकते हैं क्योंकि मुवी के action सच में बहुत जादा घिनावने किये गए भी है और इस मुवी को भी हिंदे में release की गई है मुवी की concept story एकदम different थी और मुवी बहुत जादा hit भी हुई थी और last और number one पर हम बात करेंगे the equalizer मुवी को release की गई थी 2014 में और मुवी बेस्ट है thriller action and crime activity के ओबर मुवी की story शूरू होती है मैकॉल से जो की simply अपना life spent कर रहे होते हैं लेकिन जब भी वो किसी criminal activity को देखते हैं तो वो violent हो जाते हैं और अपने a slave fighter character में आ जाते हैं मुवी की story तो one of the best है ही साथ ही साथ इसमें आपको Denzel Washington की action बहुत जादा interesting लगेगी कि simple इंसान से किस तरह वो एक cruel justify करने वाले इंसान बन जाते हैं मुवी की story feeling से भरी पड़ी है मुवी को आप जरूर देखें और इस मुवी को भी हिंदी में release की गई है तो भीवास उमेद करता हूँ कि आपको ये आज का countdown पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो please मेरे चनल को subscribe करें लाइक का बटन जरू दावाए और comment हमसे जरू शेयर करें तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ खुश रही है healthy रही है गुट बाइ